कल लालू यादव कांग्रेस के मंच पर खड़े होकर बता रहे थे कि बड़े संघ के नेता उनसे बोल रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी तो सिर्फ पटना में ही चुनाव जीतेगी, बाकी जगहों पर चुनाव हार जाएगी। यानी कि लालू यादव एक तरीके से संकेत दे रहे थे कि पटना साहिब में जो ऋतुराज सिन्हा का हवा चल रहा है, ऋतुराज सिन्हा का जो बोलबाला है, पटना साहिब भारतीय जनता पार्टी चुनाव निकाल लेगी, बाकी जगहों पर वो चुनाव हार जाएगी। और अब हम विस्तार से आपको समझाएंगे कि कल लालू यादव कांग्रेस के मंच पर खड़े होकर ये बात बता रहे थे कि पटना साहिब जो है वो भारतीय जनता पार्टी अपने पाले में डालेगी, बाद बाकी उनचालीसों सीट पर वो चुनाव हार जाएगी, यानी 40 में से एक ही सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पाले में जाएगा। अब विस्तार से सब कुछ समझाएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि लालू यादव कल कांग्रेस के मंच से खड़े होकर ऋतुराज सिन्हा का एक तरीके से प्रशंसा कर रहे थे, अपने प्रिय मित्र आर के सिन्हा का के बेटे ऋतुराज सिन्हा का जो है वो प्रशंसा कर रहे थे। वो बता रहे थे कि एक बड़े संघ के नेता उनसे बोल रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ पटना में चुनाव जीतेगी, बाकी जगहों पर चुनाव हार जाएगी। और पटना साहिब से अगर अभी किसी का नाम पहले नंबर पर चल रहा है तो उसका नाम ऋतुराज सिन्हा का है। वहां से जो अभी वर्तमान के सांसद हैं उनका नाम कहा जा रहा है कि इस बार जो है वो कट जाएगा। रविशंकर प्रसाद जो है वो अभी फिलहाल सांसद हैं पटना साहिब से, और इस बार कहा जा रहा है कि इनका नाम जो है, इनका पत्ता जो है इस बार पटना साहिब से कट जाएगा और इस बार पटना साहिब से कोई मैदान में आएगा तो उसका नाम होगा ऋतुराज सिन्हा। और ऋतुराज सिन्हा के बारे में एक तरीके से इशारे इशारे में लालू यादव ये बता रहे थे कि किसी बड़े संघ के नेता से इनकी मुलाकात हुई थी और वो बता रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ पटना में चुनाव जीतेगी, बाकी जगहों पर चुनाव हार जाएगी। जिस तरीके से 2019 में हुआ था, एनडीए जो है उनचालीस सीट पर जीत हासिल करती है और एक सीट पर यूपीए जीत हासिल करती है, तो वैसे ही लालू यादव बता रहे थे कि उनचालीस सीट पर इंडिया गठबंधन जीत हासिल करेगा और एक सीट पर एनडीए गठबंधन से भारतीय जनता पार्टी पटना साहिब से चुनाव जीतेगी। हालांकि उन्होंने पटना साहिब का जिक्र नहीं किया, लेकिन पटना का जिक्र किया है। अब पटना का जिक्र किया यानी कि पटना साहिब, अगर पट, अगर और किसी लोकसभा का जिक्र करना होता पाटलिपुत्र बोलते, पटना बोले हैं तो यानी पटना साहिब। तो पटना का ही सिर्फ सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी निकाल पाएगा और भारतीय जनता पार्टी के तरफ से उम्मीदवार होंगे पटना साहिब से Rituraj Sinha. और ऋतुराज सिन्हा के बारे में ही लालू यादव बता रहे हैं कि इनको हराना इस बार मुश्किल होगा। और एक तरीके से लालू यादव के प्रिय मित्र आर के सिन्हा के बेटे हैं। आर के सिन्हा भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, संघ के बड़े नेता हैं और उसके बावजूद भी वो लालू यादव से मिलने जाते हैं। वो रात के अंधेरे में लालू यादव से मुलाकात करते हैं। कई बार मीडियो के मीडिया के कैमरों में वो कैद हो गए हैं। तो उस बार उन्होंने कहा है कि देखिए, राजनीतिक दुश्मनी अपनी जगह है, मित्रता अपनी जगह है। लालू यादव मेरे घनिष्ठ मित्र हैं और अपने मित्र से हालचाल पूछने आना कोई राजनीति नहीं होता है। हम कोई राजनीति हैसियत से यहाँ नहीं आए हैं, हमारा पारिवारिक संबंध है और वो हमेशा रहेगा। तो आर के सिन्हा के बेटे ऋतुराज सिन्हा के बारे में लालू यादव कह रहे हैं कि इस बार वो यहाँ से चुनाव जीत जाएंगे। यानी कि लालू यादव ये मान चुके हैं कि पटना साहिब इंडिया गठबंधन से नहीं निकलेगा, इंडिया गठबंधन से ये सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी अपने पास रख लेगी। और अभी भी यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के जो है उम्मीदवार हैं, वो सांसद है वर्तमान में, और इनका इस बार पत्ता जो है वो साफ होने वाला है। ऋतुराज सिन्हा को टिकट दिया जाएगा और लालू यादव के हिसाब से ऋतुराज सिन्हा यहाँ से निकल जाएंगे। और अब आगे देखिए क्या होता है। जैसे कि लालू यादव ने साफ कह दिया है कि 40 में से एक सीट भारतीय जनता पार्टी के पाले में आएगा। बहरहाल आगे देखते हैं क्या होगा। इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।